तो गाइस क्या होगा अगर बिजली की तारों को मुँ में डाल दिया जाए तो बिलकुल आज हम ऐसा ही करने वाले है आप देख सकते हूं हमारे पास है एक बलड और ये लगा एक बोर्ड और जिसमें मैंने ये पिलक लगा दिया है तो हम बिजली के तारों को पकड़ कर भी दिखाएंगे और बिजली के तार को मुँ में भी डाल कर दिखाएंगे फिर देखते हैं मुझे करेंट लगता है या नहीं लगता है अगर करेंट लगा तो पक्का मैं उपर जाऊंगा अगर करेंट नहीं लगा तो मैं नीचे रहूंगा तो चलिए करते हैं और देखते हैं इस बलब को मैंने निकाल दिया है अब हम एक तार को इसमें लगाते हैं इसमें करेंट आ रहा है लेकिन मुझे करेंट नहीं लगा रहा है ऐसा क्यों है ये देखिए मैंने लगा दिया है और ये भी लगा दिया है अब मैंने दोनों तार इसमें जोड दिये आप सोच रहे होगे कि इसमें करेंट नहीं आ रहा होगा तो चलिए हम बलब को जगला कर दिखाती है ये हमारे पास बलब ये देख लीजिए इसमें करेंट आ रहा है अच्छी तरह से बर्क कर रहा है तो अब मैं आपको दिखाता हूँ पकड़ कर आप फिर भी सोच रहे होंगे करेंट नहीं आ रहा होगा ये देखिए ये देखिए मैंने तार को पकड़ लिया है अच्छी तरह से और करेंट इसमें नहीं लग रहा है इस तार को भी हम पकड़ कर दिखाते हैं यह देखिए और इसमें करेंट आ रहा है तो चलिए अब हम इस तार को मुह में डाल कर दिखाते हैं करेंट लगेगा या नहीं लेकिन आप ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा आपको पक्का कि यह देगी तो ऐसा क्यों है कि देख लीजी कोई वीडियो फेक नहीं है बिल्कुल रियल है एक्चुली में हम बैड पर खड़े हुए है तो इसलिए मुझे करेंट नहीं लग रहा है तो ऐसा क्यों होता है इसका रीजन यह है कि जब तक मुझे फेस या न्यूटन दोनों क लगेंगे तब तक मुझे करेंट नहीं लग सकता है चाहिए आप हो चाहिए मैं हूँ तब ही तो लैक्टीशियन वाले होते हैं तो इसलिए करेंट नहीं लगता है अगर हम दढ़ती पर खुले पैर खड़े होकर अगर इन तारों को पकड़ेंगे तो मुझे पक्का अगर अच्छी जानकारी आपको मिली हो तो प्लीश लाइक कर दीजिए और अगर अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक कर दीजिए और चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो और जानकारी के दिए